अब बात करेंगे बास्मती चावल के बारे में जहांपर निर्यात गड़ जाने से तेजी लंबी नहीं लग रही है बास्मति प्रिजाती के उत्पादन यानि की चावल का उत्पादन इस बार अदिक हुआ है दूसरी तरह भारती चावल के अपेश्या दूसरे परौसी देशों की चावल सस्ते पढ़ रहे हैं वहीं विद्रोईयों के आतंक से भी निर्यात की शिप्मेंट में काफी विलम हुआ है इन सब कंडिशन्स को देखते हुए अभी समीप में बास्मति प्रिजाती के सवी चावल में लंबी तेजी तो नहीं लग रही है अगर बास्मति प्रिजान का उत्पादन इस बार हरियाना, पंजाब, राजिस्थान, मदरपदेश सभी राज्यों में अधिक हुआ था वहीं तेजी को देखते हुए सीजन पर भी स्टॉकिस्ट वा राइस मीलर दोनों ही कॉम्टेशन में खरीद कर रहे हैं जिसमें तेजी के आने वाले भाव बन गए थे दूसरी तरफ निर्यात में दिन पर दिन गिरावट आने लगी हैं जिसे सीजन के उचे वाले रेट अब तक दिखाई नहीं दिये हैं सी आर पी एन राइस लाइन एलल पी के पार्टनर अनुवफ जैन के मुताबिक किसी भी विपार में सीजन की तेजी हमेशा दुबदाई होती हैं चाहे इसके जो भी आगे बने वर्तमान में राइस मीरों वास्टोकेस्टों के पास उचे भावों धान में फसे होते हैं जो ब्यास बाड़ा लगा काफी मेगे बढ़ते हैं दूसरी तरफ निर्याद जन्वरी के महीने में 27-28 प्रतीशत के करीब कम रहा है जिसकी वैसे पाकिस्तान में 15-9 और 17-18 सही सही प्रजाती के बासमती चावल में गरेलू भाव मंदियों के अपेक्षा काफी सस्ते चल रहे हैं दोस्तों हमारे जन्वर को लाइक करना सब्सक्राइब करना बूलें जिससे हमको देशतियाई खबरें दे सके हैं सभी दान के भाव 200 से 200 रोपे परती कुंटर लेगे गिरावट पर आये हैं वहीं इन सारी परिस्तितियों को देखते हुए जब तर निर्यात उध्योग में पाकिस्तान के भाव सस्ते चावल निर्यात होते रहेंगे तब तक भारती चावल की गती नहीं दिखाई देगी दोस्तो अचेस्ट्रो मनी गुरू ब्यारस कमूनिटीस पर काम करके पुमिशेशन के साथ आपको अज़न कहीं देते हैं किसी पर जनकारी के लिए परमाईदी नमबर पर कॉल करें हमसे संपर्क करें नमस्कार